नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब बच्चों को अपने चैनल Sarkari Result में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सेमेस्टर फिफ्थ के कौन-कौन से सब्जेक्ट आपके पास रहेगा और कौन-कौन से सब्जेक्ट आपको चूज करना है और आपके लिए बेस्ट सब्जेक्ट कौन सा रहेगा। क्योंकि अभी क्लासेस स्टार्ट हो गई है लेकिन बच्चों को ये नहीं पता कि मेरे Subjects कौन से हैं, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया है ताकि आपको पता चल जाए कि आपका सब्जेक्ट कौन सा है। तो अभी देख सकते हैं मैं 5th semester के यहाँ पे जहाँ पे सब्जेक्ट शो होता है वहाँ पे हूँ, ठीक है। यहाँ इसमें तीन कंडीशंस आते हैं, एक होता है डिसिप्लिन, एक होता है स्किल इन्हेंसमेंट्स और एक होता है जीई यानी कि जेनरिक इलेक्टिव। ओके, तो अभी जो हम हैं सबसे पहले देखेंगे बी कॉम, बी ए जो प्रोग्रामिंग है उसका। तो यहाँ पे आ जाएंगे, यहाँ पे देख सकते हैं बी ए प्रोग्रामिंग ऑलरेडी मैंने सेलेक्ट यहाँ पे कर लिया है। यहाँ पे आप बी कॉम भी सेलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पे आप बी ए प्रोग्रामिंग सेलेक्ट कर सकते हैं। तो सबसे नीचे चलेंगे हम 5th semester पे, ये रहा यहाँ पे 5th semester. ये लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो यहाँ पे आप जाके चेक कर सकते हैं। यहाँ पे एक चीज़ होता है दोस्तों, 5th semester में आपने जो सब्जेक्ट चूज किया है, ठीक है, two discipline subject as obtain in semester 1, यानी कि जो भी सब्जेक्ट आपने सेमेस्टर 1 में चूज किया है उसी के अकॉर्डिंग आप चूज करोगे सेमेस्टर फिफ्थ में। ओके, तो यहाँ पे अगर आपने इकोनॉमिक लिया है तो आप इकोनॉमिक चूज करोगे, आपने एजुकेशन लिया है तो एजुकेशन, इंग्लिश लिया है तो इंग्लिश, और यहाँ पे बहुत सारे ऐसे Subjects हैं। लास्ट में पोल साइंस, मेरे अकॉर्डिंग जो बहुत सारे बच्चों ने पोल साइंस और इसमें हिस्ट्री लिया है, कुछ बच्चे हिंदी भी लिए हैं, कुछ बच्चे इंग्लिश भी लिए हैं, कुछ बच्चे इकोनॉमिक भी लिए हैं। अब यहाँ पे स्किल इन्हेंसमेंट कोर्स है, इसमें कोई एक आपको पिक करना है, ठीक है। इसमें ये आपको ऑफर नहीं है कि आपने जो सेमेस्टर 1 में पिक किया है वही यहाँ पे भी पिक करो, तो इसमें से कोई सा भी एक चूज कर लो, ठीक है। एक चीज़ ध्यान रखना, यहाँ पे एजुकेशन यहाँ पे भी है और डिसिप्लिन में भी है, ठीक है, तो दोनों में कंफ्यूज मत होना। हिस्ट्री अपना इसमें भी है और, अ, डिसिप्लिन में भी है, यहाँ पोल साइंस अपना स्किल इन्हेंसमेंट में भी है और डिसिप्लिन में भी है। तो चीज़ों को ध्यान से देखकर अपने सब्जेक्ट को चूज करना, और जो सब्जेक्ट अभी आप चूज कर लोगे वही सब्जेक्ट आप बाद में भी ले लेना और उसी के अकॉर्डिंग आप अपनी क्लासेस ले लेना, ताकि क्या होता है इजी बन जाता है। उसके बाद यहाँ पे है जेनरिक इलेक्टिव, ठीक है, इसमें कोई एक पिक करना है, लेकिन इसमें क्या होता है कि अभी जो पिक कर लोगे थोड़ा सा बाद में जाके एसओएल की तरफ से चेंजेस आ जाते हैं। पिछली बार भी थोड़ी सी चेंजेस आई थी 4th semester में, अगर आप लोगों को बीकॉम के बच्चे अगर होगा यहाँ पे कोई तो उसको पता होगा कि चेंजेस क्या-क्या आई थी। अब हम बात करेंगे बीकॉम का। यहाँ हमने बीए कर लिया, बीकॉम पे जाएंगे। यहाँ पे चलते हैं सबसे नीचे। बीकॉम में क्या होता है दोस्तों, आपका जो डिसिप्लिन Subjects होते हैं, ठीक है, वो इलेक्टिव के अकॉर्डिंग होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दो तो आपको कोई सा भी चूज करना है, तो यहाँ पे कोई कंडीशन नहीं है, ये दो आपके होंगे ही होंगे, ठीक है। Human resource management, principle of marketing, ठीक है, इसमें इन दोनों में से कोई एक आपको लेना है, या तो प्रिंसिपल ऑफ मतलब मार्केटिंग ले लीजिए, या तो ह्यूमन रिसोर्स ले लीजिए, या तो फंडामेंटल राइट्स या इंडिविजुअल्स लॉ। तो ये हो गया, इसमें से कोई दो आपको पिक करना है, ओके। यहाँ पे आप आएंगे एस ई सी यानी कि स्किल इन्हेंसमेंट कोर्स पे, तो यहाँ पे आपको पर्सनल फाइनेंस या फिर इंटरप्रेसस डेवलपमेंट, दोनों में से कोई आपको लेना है। और ये जी ई यानी कि जनरल इलेक्टिव आपको कंपलसरी है लेना, ठीक है। Economic of principle of micro ये आपको ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पे कोई ऑप्शन आपको अवेलेबल नहीं है। तो 5th semester में बीकॉम के बच्चों के लिए ऑप्शंस बहुत कम अवेलेबल है, तो आप लोग जो भी सब्जेक्ट चूज करोगे सोच समझ के चूज करना, ओके। जब भी सब्जेक्ट फिल करने का टाइम आएगा, एडमिशन्स के टाइम आएंगे, तो मैं आपको यूट्यूब चैनल के थ्रू या फिर इंस्टाग्राम पे कहीं से भी आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, ठीक है, इसकी आप टेंशन मत लेना। फिर से चलते हैं बीकॉम ऑनर्स। ऑनर्स में दोस्तों यहाँ पे जो Subjects दिखाए गए हैं, एक सब्जेक्ट कम है यहाँ पे, वो है जनरल इलेक्टिव। ये कोर कोर्स है आपके, ये दोनों कंपलसरी हैं, इन ये दोनों आपके पास रहेंगे ही रहेंगे, इसमें कोई चॉइस नहीं है। डिसिप्लिन 1, डिसिप्लिन 2, इसमें से कोई आपको एक चूज करना है, इसमें से भी कोई एक आपको चूज करना है। उसके बाद है जनरल इलेक्टिव, तो जीई यानी कि जनरल इलेक्टिव अभी यहाँ पे शो नहीं कराया गया, मुझे नहीं पता क्यों, क्योंकि बाद में बच्चों को मतलब एसओएल की तरफ से जो भी वो चाहेंगे वो सब्जेक्ट आपको लेना पड़ेगा जनरल इलेक्टिव में। यहाँ पे अभी शो नहीं हो रहा है, इसका मतलब यही है जब आपका सब्जेक्ट फिल करने का टाइम आएगा तो मैं उस टाइम पे आपको बता दूंगा कौन से आपके बेस्ट 4 Subjects होंगे। फिलहाल तो अभी आप अपने बेस्ट 4 सब्जेक्ट चूज कर लीजिए। बीए प्रोग्रामिंग वाले ऑप्शंस जो हैं वो फर्स्ट सेमेस्टर के अकॉर्डिंग। अब हम चलते हैं ऑनर्स की तरफ, BA pol science honours. Honours में क्या होता है दोस्तों, 5 सब्जेक्ट होते हैं, 5 सब्जेक्ट आपको चूज करने होते हैं और जो अपना प्रोग्रामिंग होती है उसमें 4 सब्जेक्ट होते हैं। यहाँ पे कोर्स सब्जेक्ट है, ये दोनों आपको पढ़ना जरूरी है, ये दोनों आपको लेना कंपलसरी है। यहाँ पे डिसिप्लिन सब्जेक्ट में आपको फर्स्ट और सेकेंड ये दोनों भी आपको कंपलसरी है, और एक जनरल इलेक्टिव है जो कि यहाँ से गायब कर दिया गया है, वो आपको एसओएल की तरफ से अपने आप आपको अप्रूव हो जाएगा या फिर मिल जाएगा। अब हम चलते हैं इंग्लिश ऑनर्स। ये इंग्लिश ऑनर्स है, इंग्लिश ऑनर्स में सबसे नीचे जाएंगे हम, 5th semester, यहाँ कोर कोर्स है, तो यहाँ पे आपको कोर सब्जेक्ट में दो तो कंपलसरी है, ये और ये। उसके बाद डी एस सी यानी कि डिसिप्लिन में भी आपको ये दोनों लेना जरूरी है। इसके बाद आपका एक सब्जेक्ट है जेनरिक इलेक्टिव, में भी हो सकता है 5th semester में गायब कर दे, लेकिन होता ज़रूर है, ठीक है। पांच सब्जेक्ट तो कंप्लीट होने चाहिए ऑनर्स वाले बच्चों को। तो पांच सब्जेक्ट कंप्लीट करने के लिए एक जेनरिक इलेक्टिव होती है, वो उसमें से आपको कंपलसरी कोर्स होते हैं, वो सबको लेना ज़रूरी है। ओके, तो ये सब आपके सब्जेक्ट्स थे, ये मैं डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो आप लोग प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक जरूर कर लेना। अगर चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों के साथ इसे ज़रूर शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।